मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में Tata Steel Stock को डिस्कस करेंगे। Tata Steel में इसकी सब्सिडरी की एक्विजिशन वाले ग्रुप के और खुद के सब्सिडरी के एक्विजिशन वाले न्यूज़ ट्रेंड होते दिखे। हालांकि लॉन्ग टर्म के लिए एक बाइंग अपॉर्चुनिटी तो दिख रहा है, लेकिन शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है कि थोड़ा इस समय कॉशन होना चाहिए। तो एपिसोड में आगे बढ़ने से पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करें। आप स्टॉक लिंक से अकाउंट तभी ओपन करें जब आप रेगुलर ऑप्शन ट्रेडर हैं और आप हमारे साथ ऑप्शन करना चाहते हैं। पहली खबर तो यहाँ देखेंगे Tata Steel में कि ये share purchase share holder agreement Tata power renewable energy के साथ, जहां 26% ऑन करती है, यहाँ देखेंगे उसके एक्विजिशन को लेकर के, फंड इन्फ्यूजन को लेकर के। और दूसरी खबर यहाँ देखेंगे कि अपनी सब्सिडरी में Tata Steel जो है वो अपनी सब्सिडरी में जो कि सिंगापुर में बेस्ड है 2347 यानी 2347 करोड़ जो है वो इन्वेस्टमेंट करा और 178.3 करोड़ शेयर जो है वो बाइंग करा है। The moves follow pre prior acquisition of around 115.92 crore share worth of 1500 to 28 crore. तो ये खुद की सब्सिडरी की बाइंग वाली न्यूज़ है 2347 करोड़ के आसपास का, जो सिंगापुर में बेस्ड है। इसके अलावा देखेंगे तो कुछ बड़ा फीड तो नहीं दिख रहा है, सभी कॉमनली फीड ही है 2400 करोड़ के आसपास का। डिलीवरी तो अभी बेटर है, लेकिन टेक्निकली ट्रेंड अंडर परफॉर्म है फ्रॉम लास्ट थ्री मंथ और लास्ट वॉल्यूम भी कॉमनली ही था। और इस समय बाजार तो ऑल टाइम हाई पे है, लेकिन जीडीपी के नंबर एक्सपेक्टेशन के नीचे आया है। यहाँ ये ट्रेंड लाइन दिख रहा है और हमने पहले भी कहा मिनिमम 158 के ऊपर ही लॉन्ग करेंगे। इस समय कंसोलिडेट जोन में है और प्रोबेबिलिटी लोअर साइड का ज्यादा है, तो ये स्टॉक 128, 134 दिख सकता है। लॉन्ग करने से इस समय मुझे लगता है बचना चाहिए।